हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो दर्शन कीजिए आप भी आज के सूर्य देव के। आज है Navratri का पहला दिन। तो ये आज की सुबह का नज़ारा है। बाहर का मौसम आजकल बहुत अच्छा रहता है सुबह, यानी हल्की सर्दी होती है। तो जितनी सुंदर ये प्रकृति होती है उतनी ही सुंदर ये हमें मैसेज देती है कि हमें भी इसी की तरह अपने काम के लिए पंचुअल होना चाहिए, टाइमिंग होना चाहिए, हर चीज़ का मैनेजमेंट होना चाहिए। तो सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। तो फ़ोन में ना इतना अच्छा नहीं दिख रहा, पर सामने से ना बहुत प्यारा लग रहा था। और मेरी मेहंदी भी रच चुकी है, मैंने लास्ट वीडियो में दिखाया भी था। और आज मुझे पता नहीं क्या जची, वैसे ही काफ़ी थकी हुई थी मैं, टाइम नहीं मिलता इन दिनों में, लेकिन आ, फिर मैंने क्या है ना, आज पूजा करने से पहले मैंने एक रूम की सफाई कर दी और नहाने फिर मैं बाद में ही गई थी। मैंने कहा मैं थोड़ा सा, क्योंकि मुहूर्त लेट का था तो घट स्थापना का टाइमिंग जैसे साढ़े ग्यारह के बाद में था, तो मैंने सुबह नौ दस बजे तक ये काम करके फिर उसके बाद में नहाने चली गई थी। और पूजा की जो भी थी तैयारियाँ वो फिर वैसे मैं कर चुकी थी काफ़ी तैयारियाँ, लेकिन पता नहीं है ना जब तक हम आ, उस काम को पूरा कर नहीं देते तो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। Navratri में भी ऐसा ही होता है, छोटी मोटी छोटी मोटी चीज़ें वो रहती हैं। तो मैंने साफ़ मिट्टी ले ली थी, छान के जो छलनी होती है ना, तो उससे चाल के आप मिट्टी ले लो साफ़ सुथरी सी। और ये देखो आम की जो सबसे सुंदर पत्तियाँ थी ना, वही तोड़ी थी मैंने। वैसे मेरे को डांट भी पड़ी थी घर पे कि थोड़ी दूसरी पत्तियाँ तोड़ लेती, पर मैंने कहा नहीं, हम जो सबसे अच्छी थी ना, वो देखो कितनी फ्रेश थी जो एकदम वो वाली मैंने तोड़ी थी। तो ये आम की पत्तियाँ जो है कलश स्थापना जब हम करेंगे तो उसमें ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद जो ज्वारे होते हैं वो हमें लगाने होते हैं उस साफ़ मिट्टी में। फिर मैंने बना दिए थे ये हाथों से ही जो है ना माता के चरण हम बना सकते हैं। अभी आपको दिखाऊंगी मैं आगे, आपको अभी दिखाई नहीं दे रहा मोबाइल से, और फिर मैं कैमरे को जब थोड़ा सा फ्लिप करूँगी तब आप देखना। फिर उसके बाद में जो है गणेश जी को भी हमने रेडी कर दिया। आप गणेश जी कैसे बनाते हैं सुपारी में, आप मोली लपेट दो तो उसी को हम उनके प्रतीक के रूप में रखते हैं, है ना। जैसा भी हो आपके पास, अगर गणेश जी की मूर्ति है तो और अच्छी बात है, पर जो नहीं है वो सब कुछ हम कर सकते हैं। और ये देखो, अब आप देखो चरण, कोई कह सकता है कि हाथों से बनाए हुए हैं, कितना अच्छा। और ये मैं बना रही हूँ, छोटे से अष्टदल बना रही हूँ। देखो अष्टदल बनाना बहुत ज़रूरी होता है, अष्टदल बनाकर ही हमें पूजा करनी चाहिए। तो ये थोड़ी सा, ये जो प्लेट थी ना, ये थोड़ी छोटी है, इसलिए मैं थोड़ा छोटा बनाया। अगर ज़्यादा स्पेस होगा, मैंने शायद जब मैंने चौथ की अपनी शायद ब्लॉग शेयर किया था तो उसमें मैंने बताया भी था। और ये फिर आम की जो पत्तियाँ मैं तोड़ के लाई थी उन्हें धो के साफ़ करके और वापस इन पे भी हमने स्वास्तिक बनाया। आप टीका चंदन वैसे भी लगा सकते हो। और उसके बाद में जो है हम जो भी प्रोसेस होती है आगे की वो तो आपको सबको पता ही है। तो कलश वगैरह फिर हम रख देते हैं, कलश में मौली बांध देते हैं।
और चुनरी वगैरह जो माता को उड़ानी होती है, ये देखो नई चुनरी मतलब मैं बहुत खुश हो गई थी देख के, मेरी पसंद की चुनरी आ गई थी। एकदम सही टाइम पे चुनरी आई थी जब टाइमिंग हो चुका था बिल्कुल। तो बहुत अच्छी थी, मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत सुंदर थी। आप लोग भी बताना कैसी है, मुझे तो बहुत अच्छी लगी। तो इस तरीके से जो है हमने अपना जो भी प्रोसेस था उसको पूरा किया। देखिए पूजा पाठ में थोड़ा सा टाइम तो लगता है, लेकिन अगर आप थोड़ा ध्यान से करो और तैयारी अपनी एक दिन पहले कर लो तो दिक्कत नहीं होती। अगर एंड टाइम पे हम सारे काम करना चाहते हैं तो फिर वो परेशानी होती ही है। सबसे पहले पूजा करें तो आप सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें, इसीलिए मैंने सबसे पहले दिखाया ना आपको, गणेश जी को ही स्थापित किया था और उन्हीं की सबसे पहले पूजा भी करनी चाहिए। उसके बाद में जो भी देवी देवता है उनकी पूजा और आपका जो भी तरीका है, जैसे कोई चालीसा वगैरह पढ़ता है, कोई किस तरीके से करता है, तो जैसे भी आपका तरीका आप उसे करो, आप श्रद्धा से प्रेम से करो, भगवान उसे स्वीकार करते हैं। लास्ट में भगवान के आरती करके और हमें प्रसाद वगैरह जो है वो सबको बांट के फिर ग्रहण करना चाहिए। तो सच बताऊँ तो नवरात्रि ऐसा लगता है जैसे कोई त्योहार हो जाए घर में, क्योंकि आठ नौ दिन तक अब ऐसा ही चलेगा। और साथ में अब जैसे दिवाली आने वाली है और कई सारे अब फेस्टिवल्स हैं ही छोटे मोटे, अब ऐसे ही चलता रहेगा। बहुत अच्छा लगता है, घर भी यूँ भरा भरा सा लगता है, थोड़ा सा काम जो है वो बढ़ जाता है, तो उसे थोड़ा सा मैनेज करके चलना है। और मोस्टली कई बार लेडीज़ क्या है अपना खुद का ध्यान नहीं रख पाती हैं कामों के चक्कर में, हो जाता है सबके साथ हो जाता है, मेरे साथ भी हो जाता है। तो बीच बीच में आप थोड़ा सा रेस्ट ले लो, जैसे दो तीन दिन काम किया तो अब एक दिन ब्रेक दे दो। आप कंटिन्यू काम करते ही जाओगे तो फिर क्या होगा कि आपकी बॉडी के जो लिमिटेशन है ना वो ख़त्म हो जाती है। तो काम को अच्छे से करो ताकि आप भी खुश हो, सामने देखने वाले अभी मतलब एक बार खुश हो देख के कि हाँ कुछ किया। होता है ना जैसे एक ही काम को दो लोग कर रहे हैं लेकिन उनके दोनों के तरीकों में फ़र्क होता है। एक का काम अच्छा नहीं लगता, किया उसने भी है, दूसरे का देख कर ही मन खुश हो जाता है। तो यहाँ पे तो हम भगवान के लिए कर रहे हैं तो उनके लिए तो हमें बहुत मन से करना चाहिए, जितना हो सके सब कुछ करना चाहिए। तो उन्होंने ही सब कुछ दिया है। अगर हमारा शरीर सही सलामत है, हमारे हाथ पैर चल रहे हैं, तो हमें क्या दिक्कत है। तो देखो सुबह से मैंने आपको दिखाया, मतलब सूरज भी नहीं उगा था उस टाइम से लेकर और अभी तक आ, शायद एक डेढ़ या दो ही बज चुके थे। तो अभी तक मैं नहीं बैठी थी और फिर मैं खाने की तैयारी करने लग गई थी, क्योंकि खाना भी फिर आ, शाम को काफ़ी सारे काम हो जाते हैं। और जैसे मैंने रूम की क्लीनिंग वगैरह कर दी थी ना, तो उधर से घर जो है पूरा फैल गया था थोड़ा, आपको पता है थोड़ा मैसी हो जाता है, चीज़ें इधर उधर हो जाती है, तो वो सब करना था। और फिर देखो मैं भी इतना एक साथ वो नहीं हो पाता कि यानी कि अब बीच में अपन आधा घंटा भी नहीं बैठे और कंटिन्यू करे ही जा रहे हैं, करे ही जा रहे हैं। लेकिन हो रहा है मेरे साथ दो तीन दिन से ऐसा हो रहा है कि मैं कंटिन्यू ही काम कर रही हूँ, सुबह से लेकर रात तक कर रही हूँ, और रात को भी ठीक से इतनी थकावट हो जाती है कि ठीक से नींद नहीं आती है।
तो वो सारी थकान फिर आज फास्ट भी है नवरात्रि का, इसलिए कुछ और अभी नहीं बनाया है। फ्रूट्स वगैरह थे जो हमने खा लिए, प्रसाद जो था ले लिया। अब बना रही हूँ, मैंने साबूदाने की खीर बनाई है, क्योंकि चावल की खीर क्या है, हम कोई खाता नहीं है, आप जानते हो आजकल मीठा सब कम पसंद करते हैं, पर भोग लगाने के लिए मीठा बनाना था तो खीर बना ली थी थोड़ी, साबूदाने की खीर बना ली थी। और ये आलू गोभी और मटर की सब्ज़ी है, और इसके अलावा पूड़ियाँ भी कोई नहीं खाता तो फिर मैंने भोग के लिए भी मैंने जैसे पराठे बनाते घी के, उस तरीके से मैंने बना दिए थे। तो अगर आप पूड़ियाँ नहीं निकालो तो आप ऐसे भी भोग लगा सकते हो माता रानी को। लेकिन इतना ध्यान रखना है कि माता रानी के कभी भी लहसुन या प्याज से बनी चीज़ें, जैसे सब्ज़ी है, सब्ज़ी में लहसुन प्याज अगर आप वैसे तो डालते ही नहीं है, लेकिन अगर आप डाल रहे हो, खा रहे हो तो आप उसको मत चढ़ाओ कभी भी। लहसुन प्याज नहीं होना चाहिए उनके प्रसाद में, उसको कभी भी माँ स्वीकार नहीं करती हैं। किसी भी देवी देवता को नहीं चढ़ाना चाहिए वैसे तो। मीठा चढ़ा दीजिए और साथ में अगर बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी है तो वो चढ़ा दीजिए, वो अच्छा होता है हमेशा। और लास्ट व्लॉग में मैंने जो पेपर रैप करके टेबल को डेकोरेट किया था तो वो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना। आइडिया कैसा था, आप लोगों को अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करना और कमेंट भी करना। और माता रानी आप सबको स्वस्थ रखें, खुश रखें। जय माता दी। Thank you, bye bye.